Since we know sin inverse x plus sin inverse y जो होता है, sin inverse x 1-y square plus y 1-h square तो यहाँ पर हम वही formula लगाएंगे sin inverse इसको हमाल लेंगे x इसको हमाल लेंगे x इसको हमाल लेंगे y तो यह आएगा हमारा 4x under root 1-9x square plus 3x 1-16x square तो यहाँ जाएगा minus 5 by 2 अब इसको हमाल लेंगे जाएगा तो यहाँ जाएगा 4x 1-9x square 3x 1-16x square तो यहाँ जाएगा तो यहाँ जाएगा तो यहाँ जाएगा तो यह 4x 1-9x square को इधर ही रखेंगे और यहाँ जाएगा minus 1 और इसको इधर लेंगे जाएगा क्या जाएगा 3x 1-16x square इसको हम solve करेंगे आगे इसको square कर देंगे पूर इसको 3x 1-16x square तो यहाँ जाएगा हमारा 16x square minus 144x की पावर 4 यहाँ जाएगा 1 plus 9x square minus 144x की पावर 4 plus 6x 1-16x square तो यह कट गया इससे तो यहाँ पर आएगा यह नाए तो जाएगा 7x square यह इसको हम लेकिए यहाँ जाएगा यहाँ पाएगा 49x की पावर 4 plus 1 इसको square करेंगे पूर उसको यह जाएगा यहाँ पाएगा कितना 36x square 1 minus 16x square यह जाएगा 49x की पावर 4 plus 1 minus 14x square 36x square minus 576x की पावर 4 39x की पावर 4 plus 5 76x की पावर 4 minus 14x square minus 36x square plus 1 equal to 0 तो यह जाएगा 625x की पावर 4 minus 50x square plus 1 equal to 0 तो यह 25x square का whole square जाएगा 2 25x square और यह 1 का whole square तो यह जाएगा यह जाएगा 25x square minus 1 तो यह जाएगा 25x square minus 1 जाए जाएगा 27x square equals 1 लेक मावा, 21 x square थाएगा 26xπ ॲेकी माव, 21 जाएगा 7 यंड़ी